दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल जिसका नाम है RAIL arena. और आज के RAIL NEWS में हम बात करने वाले पांच बड़ी अपडेट के बारे में। इस वीडियो पर अगर देखने आए हैं तो इस वीडियो को स्किप मत करिएगा, ये वीडियो आपके लिए लाभदायक हो सकती है। तो चलिए आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, सबसे बड़ी अपडेट जो निकल गया, सबसे पहले अपडेट निकल के आ रही है कि इस समय जबलपुर से गोंदिया जो कि ब्रॉड गेज लाइन थी उसको बनाने का काम चल रहा है। और जैसे ये लाइन बन जाएगी इटारसी को सबसे बड़ा घाटा होने वाला है, क्योंकि इटारसी से जितने भी दक्षिण भारत जाने वाली ट्रेनें हैं जैसे कि संघमित्रा एक्सप्रेस, पटना एर्नाकुलम, दानापुर सिकंदराबाद, बागमती एक्सप्रेस आदि ट्रेनें छीनकर जबलपुर रूट से होकर के गोंदिया रूट से होकर के नागपुर रूट से होकर के जाएंगी। उससे क्या होगा, यात्रियों को 260 किलोमीटर बचेगा, उनका किराया कम लगेगा और टाइम भी कम लगेगा। लेकिन इटारसी से जो लोग नरसिंहपुर जाते थे, आमला जाते थे, बैतूल जाते थे, उनके लिए बहुत ही कष्टदायक सफ़र हो जाएगा। तो कहने का मतलब है इटारसी को आने वाले समय में लगभग आठ से जोड़ी ट्रेनें अप एंड डाउन की, उसका घाटा हो सकता है। अब हम बात करते हैं दूसरे अपडेट के बारे में। दूसरा अपडेट ऐसा अपडेट है जिसमें क्या रेलवे अपने कर्मचारियों को अपने पद से हटा रहा है या रेलवे निजीकरण पे जा रहा है, क्या रेलवे अपने सारे कर्मचारियों को अपने पद से निकाल ही दे रहा है। यानी कहने का मतलब है रेलवे धीरे धीरे करके अपने पद खाली करता चला जा रहा है। उसका सबसे बड़ा उदाहरण अभी आपको देखने को मिला कि रेलवे ने अंग्रेज़ों के ज़माने के जो खलासी के खलासी एक पद होता था उस पद को ख़त्म कर दिया। अब उन्होंने क्या कर दिया है कि जो भी रेलगाड़ी मालगाड़ी चलती है, अब मालगाड़ी में तो पीछे गार्ड होता ही है। अब उन्होंने क्या करने का सिस्टम बनाया कि जो भी ट्रेनें चलने वाली हैं उन ट्रेनों के में गार्ड की जगह एक ओटीटी मशीन लगाने का निर्णय लिया गया। ओटीटी मशीन अगर उन्होंने लगाया, रेलवे को तो फ़ायदा होगा क्योंकि रेलवे का पैसा भी बचेगा ओटीटी मशीन जब जितना लगाएंगे। लेकिन घाटा ये होगा कि जितने भी मालगाड़ी में गार्ड है उन उनकी जगह खाली हो जाएगी, यानी गार्ड को हटा दिया जाएगा, वो गार्ड बेरोजगार हो जाएंगे। इसी तरह रेलवे ओ एम एस मशीन ला रहा है, उस मशीन के से रेलवे ये पता करेगा कि ट्रैक में कहीं गड़बड़ी तो नहीं है। तो उससे ये होगा कि जो काम अभी तक कुछ लोग करते थे वो काम अगर मशीन करेगी तो उससे सबसे बड़ा रेलवे को फ़ायदा होगा कि रेलवे हादसाओं में नियंत्रण लगा सके। सबसे बड़ी अपडेट निकल के आ रही है दोस्तों कि लखनऊ से चल करके जयपुर के लिए एक डबल डेकर ट्रेन देखने को मिल सकती है। अभी तक क्या होता था कि लखनऊ से दिल्ली के लिए एक डबल डेकर ट्रेन चल रही है और दिल्ली से जयपुर के लिए एक डबल डेकर ट्रेन चल रही है, पर रेलवे दोनों डबल डेकर ट्रेनों के टाइमिंग के हिसाब से दोनों को की जगह लखनऊ से लेकर जयपुर तक की एक ही डबल डेकर चलाने की योजना बना रहा है। और इसका रूट भी चेंज करने का और हाल्ट यानी जिस जगह ये रुकती है उस जगह का भी एक मैप तैयार कर रहा है ताकि लोग उसी जगह पर रुके जहां डबल डेकर ट्रेन के लिए ज़्यादा उपयोगी है। कहने का मतलब है छोटे स्टेशनों पर तवज्जो न दे करके बड़े स्टेशनों पर तवज्जो दिया जाएगा। यानी से जयपुर के लिए जो डबल डेकर ट्रेन दो का एक सौदा बना हुआ था, एक मैप बना हुआ था कि ये चलेगी, वो चलाने की योजना रेलवे बना रहा है। इससे सबसे बड़ा फ़ायदा होगा लखनऊ रूट के सभी यात्रियों को, उन्हें जयपुर जाने के लिए एक सीधी सा सीधी सी ट्रेन मिल जाएगी जो कि उनको एक एवरेज बजट में आराम से जयपुर छोड़ देगी। रेलवे की तरफ से नई बनाई गई railway line Sonu Hamira railway line भ्रष्टाचार की जद में आ गई। अभी उसके उद्घाटन के दो भी दिन नहीं हुए, उसी दिन चली दो मालगाड़ी ट्रेनों में से एक मालगाड़ी ट्रेन तो अच्छी तरह से निकली, दूसरी मालगाड़ी ट्रेन माल जो है रेलवे स्टेशन पे फंस गई। उसके कारण रेलवे स्टेशन को काटा गया, मशीन से हटाया गया, तब उसके बाद जाके मालगाड़ी निकली। यानी कहने का मतलब है जो मानक तैयार किया जाता है स्टेशन बनाने में, वो मानक ना बना करके स्टेशन को गलत मानकों पे बनाया गया, जिसका खामियाजा लोगों को भुगतना पड़ा। यानी कहने का मतलब है तब तक क्रॉसिंग जाम लगा रहा। बात करें एनसीआर जोन की, तो एनसीआर जोन में प्रयाग फाफामऊ रेलखंड, प्रयाग फाफामऊ रेलखंड में नॉन इंटरलॉकिंग का काम चल रहा है। नॉन इंटरलॉकिंग काम के चलते जो ट्रेनें अभी फाफामऊ रूट से होकर के बनारस या जौनपुर जाती थी, उन ट्रेनों को बनारस जौनपुर अलग रूट से भेजा जाएगा। यानी कहने का मतलब है पूर्वा एक्सप्रेस जो कि अभी फाफामऊ होकर के बनारस जाती थी, वही ट्रेन अब पंडित दीनदयाल उपाध्याय मिर्ज़ापुर चुनार होकर के प्रयागराज को आएगी। अब इसी तरह दूसरी ट्रेन बांद्रा टर्मिनल से चल के गाजीपुर सिटी जाने वाली ट्रेन जो कि अभी तक फाफामऊ जाफराबाद होकर के जाती थी, अब वो ट्रेन रामबाग सिटी मंडुआडीह वाले रास्ते से होकर के जाएगी। इसी तरह टर्मिनल से चल के और गाजीपुर सिटी को जाने वाली ट्रेन, ये भी ट्रेन बदले हुए रूट से जाएगी। ये फाफामऊ रूट से ना होकर के मंडुआडीह और रामबाग वाले रूट से होकर के प्रयागराज आएगी। तो ये रहे पांच आपके आज के अपडेट। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाइएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको किस विषय में जानकारी चाहिए।